हेलो फ्रेंड्स तो आज हम लोग मलाई से सीधे घी निकालने वाले हैं। इसमें मथने का कोई भी झंझट नहीं होगा, बिना झंझट के ये घी हम निकालेंगे। ये देखिए, एक कटोरी मलाई से हमने कितनी सारा घी निकाला है। अगर आप इस तरह से घी निकालेंगे तो बहुत ही आसानी से आपका घी निकल जाएगा। तो हमने चढ़ा दिया है एक कढ़ाई, उसमें हमारी जमा हुई सारी मलाइयों को इसमें डाल देंगे। तो मेरे पास एक कटोरी मलाई जमा थी, ये एक सप्ते की मलाई है। इस तरह से हम इसमें डाल देंगे और इसे बस अब हमें इसे चलाते जाना है। मलाई अपने आप धीरे धीरे पिघल जाएगी। तो ये देखिए, मलाई पिघलना शुरू हो चुकी है। बस अब हमें कंटिन्यूसली इसे इस तरह से चलाते रहना है। देखिए धीरे धीरे मलाई से घी अब बनना शुरू हो गया है। इस तरह से ये देखिए किनारों पे घी धीरे धीरे बनने लगा है। देखिए कितना सारा घी मलाई जो है ट्रांसफ़र होने लगा है घी में। तो बस अब हम इसे चलाते जाएँगे। इस तरह से आप घी बनाएँगे तो बहुत आसानी से आपका घी निकल जाएगा बिना झंझट के। ये देखिए इस तरह से घी निकालिए, इसे अच्छे से बस चलाते रहिए, इसे सटने हमें नहीं देना है। तो ये देखिए कितना सारा घी हमारा बन के तैयार हो गया। और ये जो नीचे वाइट वाइट दिख रहा है आपको, ये सिर्फ फेंके ना, ये हमारा बिल्कुल फ्रेश मावा है। इसका आप मिठाई बनाने में इस्तेमाल सक, कर सकते हैं। तो अब हो चुका है, अब आप इसे घी को छान लें। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.